पूरे भारत वर्ष में श्रीदत जन्मुचस बड़े ही हर्शुलास के साथ मनाया गया इसी क्रम में दक्षिन नाकपुर इस्तित बेल तरूडी के श्रीदत मंदर के प्रांगन में श्रीदत मंदर स्थापना दिन पंच अफ्तार उपार और सन्यास दिक्षा का कारेक्रम लि पेश अमारे समवत्ता संजे मिरे इनकी ये रिपोर्ट आईए देखते हैं अन्यास दिक्षा कारेक्रम के साथ स्यादे दिन दर्शिका का विमोचन कारेक्रम में मौचूद मानुभवों के हातों किया गया दत्तमंदे प्रांगन में काफी चांदा सजावट की गई थी श्रीदतत्रे जी के जनमुच्षफ की आरती पूजा अरचना और पंच अफ्त जब प्रांगन में महार्ति और श्रीदतत्रे जी और श्रीक्रिषन जी का जयकारा हुआ उस समय पूरा शेतर सराभोर हो टा था आनन में हो उटा था श्री दतात्री मंदे जन मुसफ का शानदार आयूजन अर्विन भाजी पाले, जैश्री भाजी पाले, विशेश भाजी पाले और भक्तो द्वारा किया गया था विदर्व महराश्र और दिली से आए महानुभवों ने महाप्रसात का लाब उठाया। धुले के श्री सालकर बाबाजी के प्रमुक अध्यश्यता में हुए इस कालिक्रम में दिली गाजियाबाद के श्री जामुदेकर बाबाजी और खनेपुरी के श्री प्रद्यासागर बाबाजी खास तोर पर मौझूद थे इस मौके पर समवादाता संजे मिरे इन्हों ने श्री सालकर बाबा से बाकचीत की श्री सालकर बाबा इनी ने बीसियन समक्षित जान करे दी। इस समय में हमारे साथ में परम पुझे निया पत्ता दिश्टित महंत धूर कर सालकर बाबा जे हमारे साथ में धूले के आईए उनसे जानना चाहेंगे। प्रभू ने भक्ति मार्ग का प्रशारन किया है मनुष्य जीवन के लिए भक्ति की कितना महत्तमता है कितने योग्यता होती है उसमें वो बताई है इसलिए भक्ति मार्ग की शुरुवात दात्ता प्रभूसी की गई है। और इसलिए हर आदम में भक्ति की जरूरत है अमारे शरीर की शुरक्षा के लिएậम आच्छा खाना काते हैं rectangle के सूरक्षा के लिए हम कुछ सेविंग करते लेकिन अमारे शरीर में आत्मा के शुरक्षन के लिए क्या करना ए गीता मैं भगवान ने बोला आध्यात तत्व ज्यान के लिए हमें परमात्मा की भक्ति करना चाहिए इसलिए गीता का संदेश सब्समाज के पास जाने के लिए और श्रीदत्तात्रे प्रभु का जो 24 गुरु का ख्यान है उन्होंने चिटी को भी गुरु मनाया चोटे से छोटे चीज को मधुमक्षी को गुरु मन कर दोने का, चोटे से छोटे आदमी को बड़ापन देने का, उसको संस्कारित करने का ओम की ह battle मेंत करना किया किम्गी हमेशा हर दिन मेहनत करती रहती है कितना भी पॉद्श को गुन लिया और कि समाज को बताया, हर आदमी इने हमेशा मेनत करने चाहिए और परिश्रम करना चाहिए मुंगे अपना आनाज का कन मुह में ले जाती है वो कई बार गिरते हैं फिसलती है लेकिन वो अपना रस्ता नहीं छोड़ती है इसी प्रकार से अमारे जीवन में हार आदमी ने प्रयाश करना चाहिए अमारे समाज कल्यान के लिए अत्म कल्यान के लिए राष्टर कल्यान के लिए हमने प्रयास करना चाहिए और अच्छे विचारों का प्रचार करना चाहिए इस सद्धात्र प्रभु का संदेश है तो इस प्रकर का ये संदेश आज सारकर बाबाजी ने ये दिया है कि स्रीदतातर महाराजी का संदेश क्या था जिस पे अमल आज भी किया जा रहा है और कहते हैं कि कौन कहता है कि आस्मा में सुराग नहीं होता एक पत्थर तो तब यह से उचाले यारो जिसे कुछ करने की च जाला किया है सयान रिशिक्रे रम्यम अत्रियों नसुय नंदनम कौम अंदे परमानंदम सिद्धा तात्रियम जगत गुरू बेलतरूड हिसे संजे मीरे बीसे न्यूज नाकपूर